फैमिली, कैसे हैं आप सब? आज मैं आप लोगों के लिए एक और मिठाई लेकर आई हूँ। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और बनाना भी बहुत ही आसान होता है। ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता कि कोई त्यौहार आए और हम मिठाई न बनाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं इसको कैसे बनाना है। इसके लिए सबसे पहले मैंने एक लीटर फुल क्रीम दूध लिया है, उसको कढ़ाई में डालकर उबालने के लिए रख दिया है। ये देखिए, इसको लगातार चलाते रहना है ताकि नीचे तली में न लगे। जब तक दूध उबलता है तब तक हम 100 ग्राम लगभग काजू पीस लेते हैं। उसके बाद मैंने दूध में लगभग अपने टेस्ट के हिसाब से आप शुगर का यूज़ करें, जितना आपको मीठा चाहिए उतना मीठा करें। इसके बाद मैंने इसमें काजू का जो पीसा हुआ पेस्ट था उसको मैंने इसमें डाल दिया है। इसको अच्छे से मिक्स कर लें ताकि इसमें गांठ न पड़े, क्योंकि मिठाई में गांठ पड़ जाएगी तो फिर मिठाई में वो टेस्ट नहीं आ पाएगा। देखिए, इसको हमेशा चलाते रहें। इतना चलाना है कि ये मतलब नीचे तली में लगे नहीं। इसमें फिर मैंने एक से डेढ़ चम्मच लगभग देसी घी का यूज़ किया है। फिर इसमें एक से डेढ़ चम्मच ही मैंने सूजी का यूज़ किया है। देखिए, हमारा पेस्ट गाढ़ा हो चुका है। इसको फिर भी चलाते रहना है। ये देखिए, इसको अच्छे से निकालते हुए, किनारों को निकालते हुए आप आराम से चला लें। ये देखिए, हमारा पेस्ट लगभग लगभग तैयार ही हो चुका है। और इसकी जो मिठाई बनेगी ना, यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। ये देखिए, हमारा पेस्ट बिल्कुल गाढ़ा हो चुका था। इसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा नारियल का बुरादा ऐड किया है। फिर इसको हमें मिक्स कर लेना है। आप इसमें चाहें तो इलायची का यूज़ कर सकते हैं, मैंने नहीं किया है। अब इसको उतार कर ठंडा कर लें और हाथों से थोड़ी देर के लिए मसल लें ताकि ये और चिकना हो जाए। देखिए, हमने डो तैयार कर लिया है। अब इसको छोटे छोटे लोइयों में बांट लेना है। अब इसके बाद आपकी जैसी इच्छा हो आप वैसा उसको शेप दे सकते हैं। मैंने पेड़े का शेप दिया है, आप चाहे तो बर्फ़ी के आकार का या फिर कुछ भी जैसा आपकी इच्छा हो वैसा शेप दे सकते हैं। ये देखिए, हमारी मिठाई तैयार हो चुकी है। अब मैं इसको प्लेट में निकाल लूँगी। ये देखिए, अब इसको मैंने थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए काजू इसमें डाल दिया है ताकि देखने में और ही खूबसूरत लगे। ये मिठाई स्पेशली मैंने रक्षाबंधन के लिए बनाई है। देखिए, हमारी मिठाई कितनी खूबसूरत लग रही है देखने में भी और खाने में भी बहुत ही अच्छी लगी। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियोस को लाइक करें। Thank you.